ओके सो वेलकम है परफेक्ट इंशूट के जितने भी स्टूडेंट है जो हमें देख रहे हैं और आज हमारा है परफेक्ट इंशूट का जो दिप विज्योति स्कॉलर्शिप टेस्ट हुआ उसके थर्ड बीना इनका नाम है कमल किशोर जी आइन से जानते हैं इनकी जर्नी के क्या करते हैं, किस सबसे पहले का से पर हमारे यूचफे चैनल पर फो इतना डूसे आप रहे तो रहते हैं चलो वेख जी आया थे यह ञी यहां तो वह उनकी स्टड़ी यहीं से हुई है तो क्या आपकी भी स्टड़ी यहीं जुन दना कर से हुई है तो पर एक चीज होती है मैंने एक चीज देखी है कि जो प्राइवेट स्टूडेंस सब्सक्राइब करते हैं कि उनके लिए अब बिद चलो है पूर ऐसा होता कि वह से सब्सक्राइब करते हैं तो क्या आपने भी ऐसा देखा तो त्यारी करने की शुरुआते आपने उस वज़ह से की या कोई और रिजन तर्यारी करने का सब्सक्राइब कर सकते हैं हमारे साथ करते की अच्छा ओके तो कमल जी आप मुझे बताओ कि अच्छा तो आपने आई टाई की आई की साथ आपने प्राइवेट ग्रेजुएशिं कर ली है कि अभी चल रही है तो आप इतने दूसे यहां पर मतलब रहते हैं यहां लेकर कर सब्सक्राइब कर रहे हैं कब से कर रहे हैं दो साल होगे आपको तो दो साल से अब सब्सक्राइब करते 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 क्या आपने पहले भी मोग टेस्ट दिये हैं यह पहली वारी मोग टेस्ट आपका पहले भी पहले भी दिये हैं ओके चलिए तो इसको इसको आपको लगता है कर था हाँ बिलकुल कंपटीशन जैसे पता होता कि कि कमपटीशन कर रहे हैं तो हमें यह पता चलते कि अगर यह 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 हो रहा है तो मुझे इतना और करना रएट पता नहीं चलता है ना एक और चीज मुझे बताएगा कि आप स्पेशली कोई पर्टिकुलर ली कोई एक स्पेसिफिक कर रहे हैं कि कोई भी एक्जाम आ जाएगा उसके त्यारी कोई भी एक्जाम जो आ जाए ओके वैसे एक्जाम काफी टाइम से आनी रहें बढ मुझे ऐसा लगता है कि अगर आपने हमारे वाले टेस्ट में अगर आपने थर्ड पॉजिशन हास लेकित में आपका लायर बहुत अच्छा है क्योंकि पिछली बात जो हमने टेस्ट करवाया था दिप जो करवाया था उसमें जो हमारे फॉर्स विनर थे वह इस बार जून कि आपका कोई प्रतिक्लरी टाइम भी है पढ़ने का या फिर आप मतलब जाना पढ़ते हैं को त्यारी करने के लिए तो आप उपनी रूटीन को चेंज कर सकते हैं कोई अगर वो शाम को पढ़ता बुले मुझे सुबह उठकर करके पढ़ना तो आप टाइम है आपके पास अगर आपके दो तीन महीने है तो फिर आप रूटीन को चेंज करने के कोशिश मत किजिएगा क्योंकि उस समय तक आपका माइंड ही तियार ने होगा अगर आप सुबह उठ भी जाएंगे अगर आपके रूटीन है रात को बारा विज तक पढ़ने के और सुबह आप आठ तो यह प्रॉट वडिए हैं तो आप उठ चाहेंगे को अपनी हैबट को तो अब इसके हैं अपनी हैबिट को दीरे-धीरे-धीरे-धीरे ... कर सकते हैं ओके तो आप तो अभी आप कर रहे हैं या फिर आप लाइबरेरी में जाते हैं कितना टाइम हो गया है एक साल रेगुलर के और उस वाद घर चले गये थे अच्छा अब दुबारा से रहे हैं तो चोलो आगर आप हमारे थर्ड विनर हैं तो हम भी आपको लाइबर करते हैं तोटली अप्ट यू जैसे भी आप चाहते हैं और आई विश कि आप हाने वाला जो भी एक्जाम होगा उसमें आप ज्यादा अच्छा और अच्छे पर्फॉर्म करें पर त्यारी करते रहेगा विकास कंपेशनरी इस वेरी हाई है ना बहुत जादा हाई है तो त साथ कमल कि शोर और यहां थर्ड विनर बाकी विनर जो रहेंगे जो अगले नेक्स्ट 11 विनर्स हैं वह भी मैं आपको उन्से भी मिलवाओंगा तो थैंक यू सो मच फॉर वाचिंग अस और अगर आप चाहते हैं कुछ और भी डिटेल तो आप दीगे नंबर पे कॉल करें हैं या फिरा हमारे पॉर्फेक्ट इंशूट को भी विजिट कर सकते हैं अगर आप आसपास के इलाके से हैं तो नहीं तो आप उनलाइन भी हमें कॉल करके पूल सकते हैं तो थैंक यू सो मुच अगें अगर जीन थैंक यू